केले की खेती पर आश्रित नवगछिया में इन दिनों चारों तरफ पानी ही पानी है। प्राकृतिक आपदा ने केला किसानों की मुसीबतें दुगुनी कर दी हैं। पानी की वजह से फसल की जो बर्बादी हुई है, उसके बाद किसानों को समझ नहीं आ रहा कि परिवार का पालन पोषण कैसे करेंगे। भागलपुर के केलांचल नवगछिया में बाढ़ की तबाही ने केले की फसल को भारी नुकसान पहुंचाया है। गंगा की बाढ़ ने किसानों की रोजी रोटी पर भी असर डाला है। गोपालपुर में रिंग बांध के टूटने के बाद कई इलाके बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। खेतों में लगी सब्जियों, मक्के के साथ साथ केले के खेत पूरी तरह जलमग्न हैं। नवगछिया के गोपालपुर में लगभग अस्सी एकड़ में लगी केले की फसल और करीब बीस एकड़ में लगी साग सब्जियां, मक्का पूरी तरह बर्बाद हो गई। दुर्गा पूजा के लिए यहां के किसान मेहनत कर रहे थे ताकि दुर्गा पूजा में केले की अच्छी बिक्री हो, लेकिन गंगा नदी ने ऐसा रुख अपनाया कि कई एकड़ में लगी फसलें पूरी तरह नष्ट हो गईं। यहां लगे केले खेत में ही गिर रहे हैं, पेड़ गल रहे हैं, पानी खेतों में जमा हो चुका है।
पूरी परेशानी है, वही केले पे हम सब जीते थे। अब तो केले नहीं रहा तो हम क्या क्या करके जिएंगे।
अच्छा, आप कितना एकड़ में लगा है?
हम हम एक एकड़ में लगाए हैं।
एक एकड़ में पूरा डूब गया है।
हाँ, पूरा डूब गया है। ज़्यादा तो नहीं था ज़मीन, बस एक वही एक एकड़ था।
एक एकड़ तो इतना कमाई होता है एक एकड़ से?
एक एकड़ से ब, बस एक परिवार से पेट भरता था।
लगभग
कमाई क्या उसमें होता है, जो उसमें खर्चा हो, करते हैं तब वो होता है, न तो तकरीबन वही लाख टका तक हो जाता है।
तकरीबन लाख रुपया तक। लाख रुपया का नुकसान आपका हुआ है।
हाँ,
क्या उम्मीद करेंगे?
उम्मीद की सरकार सरकार से उम्मीद इतने है मुआवजा दिया जाए कुछ।
कहाँ कहाँ भेजते हैं आप केला?
बाहर पटना, कलकत्ता, झारखंड।
सब जगह।
हाँ
इस बार दुर्गा पूजा में उम्मीद था कुछ?
हाँ, दुर्गा दुर्गा पूजा में मेरा इतना उम्मीद था कि साले साल उसमें ही बिकता था कि दसवीं पूजा जैसे चालू होता था मेरा सबका केला अंधुन करता था।
इस बार
इस इस बार इस बार तो कुछ नहीं हुआ, सब तो डूबिए गया।
कहाँ क्या परेशानी हो रही है?
हम लोग का केला पे आश्रित था, लेकिन यहाँ पे पूरा रिंग बांध टूटा है बुद्धू चौक का, वहाँ से पानी धीरे धीरे निकास होते होते यहाँ तक पहुँच चुका है पोखरिया। तो पूरा पानी में केला भर चुका है, उसके कारण केला यहाँ पूरा फसल बर्बाद हो रहा है। इसलिए हम लोग का विनती है सरकार से, हम लोग का कुछ नुकसान भरपाई हो जाए।
कितना कमाई हो जाता है केला से?
केला से रोजी रोटी चल जाता है और थोड़ा हल्का फुल्का।
दुर्गा पूजा में उम्मीद थी?
हाँ, दुर्गा पूजा में बहुत उम्मीद था, लेकिन अब तो लगता है कुछ उम्मीद नहीं। बहुत फसल गिर भी चुका है, देख सकते हैं इधर कितना केला गिरा हुआ है।
हम्म।
इसलिए सरकार से इतना ही विनती है, हम लोग को थोड़ा साथ दिया जाए।
नवगछिया का केला झारखंड, बंगाल, ओडिशा समेत बिहार के कई जिलों में भेजा जाता है, लेकिन इस बार बाढ़ की तबाही ने किसानों को हलकान कर दिया। किसान अब सरकार और प्रशासन से मुआवजे की आस लगाए हैं। यहाँ एक बीघे में केले की खेती से करीब एक से डेढ़ लाख रुपए कमाई एक बार में किसान करते हैं और आज की तारीख में ऐसे दर्जनों किसान हैं जिनके केले नष्ट हो गए। बीस अगस्त को गोपालपुर बिंदटोली रिंग बांध का एक सौ पच्चीस मीटर हिस्सा ध्वस्त हुआ था, जिसके बाद गंगा का पानी लगातार फैलता जा रहा है। किसानों का कहना है कि उनका घर परिवार केले की खेती की कमाई पर ही चलता है। ऐसे में ये हालात आने वाले दिनों में उनकी रोजी रोटी पर भी आफत ले आएंगे। इन किसानों की गुहार पर कितनी सुनवाई होती है, ये तो आने वाले दिनों में ही पता चल पाएगा। भागलपुर से शिवम की रिपोर्ट।